नमस्कार, मैं अमन और आप देख रहे हैं VK News. शहर के बीचों बीच एक मुस्लिम शराबी ने नशे में धुत होकर एक घर में घुस गया और हिंदू लड़की से छेड़छाड़ करने लगा। घर वालों ने जब इसका विरोध किया तो वह ईंट पत्थर चलाने लगा, घर वालों को ही पीटने लगा, लेकिन तभी खेल पूरा खराब हो गया। जी हां, तभी पड़ोसियों को जब मुस्लिम युवक की हरकत का पता चला तो उन्होंने उसे घेर लिया और जमकर उसकी पिटाई कर दी। इतनी पिटाई की कि वो बोल भी नहीं पा रहा था कि उसके साथ क्या हुआ, और इसके बाद फिर पुलिस के हवाले कर दिया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके चालान भेज दिया है। बताया जा रहा है घटना दो दिन पहले की है, लेकिन पुलिस मामले को दबाने का प्रयास कर रही थी। शहर के महाराजनगर निवासी पिता ने पुलिस को दी गई शिकायत में बताया कि मंगलवार की रात करीब 10 बजे हाथीपुर के आरोपी समीर खान के पुत्र aslam उसके घर में घुस गया और विवाहित पुत्री से छेड़खानी करते हुए गाली गलौज और मारपीट करने लगा। जब पुत्री चिल्लाई तो घर वाले भागकर कमरे से बरामदे में आ गए। इसी बीच समीर ने भागने की कोशिश की, लेकिन जब पकड़ा गया तो घर में ही शराब के नशे में उसकी धुनाई कर दी गई और ऐसी धुनाई करी गई कि उसका हाथ पैर भी उसी वक्त फूल गया। आपको बता दें, बहुत मुश्किल से समीर को घर से बाहर निकाल पाए तो समीर के परिवार के जान से मारने की धमकी देते हुए वो बाहर गया और ईंट पत्थर घर में फेंकने लगा। उसने कहा कि आज इनको मार ही देंगे। मतलब आप देख रहे हो, हिम्मत देखिए, घर में घुसकर किस तरीके से लड़की को छेड़ा। उसके बाद घर वाले जब इसका विरोध किए तो उन्हें जान से मारने की धमकी भी देने लगा। वहीं पड़ोसियों की मदद से घर वालों ने इसे पकड़ा और जमकर उसकी धुनाई कर दी। किसी तरह आरोपी अंधेरे का फायदा उठाकर लोगों को गिरफ्त से छूटकर भागने में सफल रहा। इस घटना से पूरा परिवार अभी दहशत में है। पीड़ित पिता की शिकायत पर पुलिस ने कई धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। शहर कोतवाल प्रबोध श्रीवास्तव का कहना है कि यह गंभीर मामला है, आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है। बताया जा रहा है कि ये मुस्लिम युवक हाथ में कलावा पहनकर कई और हिंदू लड़कियों को अपना शिकार बना चुका है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है और जैसे ही कुछ सामने आता है इस युवक को दबोचा जरूर जाएगा। अब आपकी क्या राय इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें VK News.